हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर आपके अपने चैनल RAMSIR STUDY POINT पर। मेरा नाम है जितेंद्र यादव और हम आज अनुपात और समानुपात पर प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने वाले हैं। ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, अगर आपने नहीं देखा है तो RAMSIR STUDY POINT पर जाकर उससे पहले जरूर देख लें ताकि आप ये सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो जैसे पहले हमें दे रखा है कि ए अनुपात बी, हमें दिया हुआ है ए अनुपात जो बी है वो दे रखा है दो अनुपात तीन। आगे हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बी अनुपात सी बराबर है दो अनुपात तीन, तो बी अनुपात सी बराबर है दो अनुपात तीन। हमसे पूछा है कि ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा। तो देखो मैंने इन क्वेश्चंस को कराने के लिए आपको डायरेक्ट बताया है। अगर ये दो और तीन है तो आपको पता है कि ये भी तो दो और तीन ही है, है नहीं है। देखो ए और बी का और बी और सी का दो और तीन Ratio है। तो बस हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मैं ये कह सकता हूँ कि इसके आगे जगह खाली है तो हम यहाँ पर एक वैल्यू पुट कर लेते हैं। देखो इस दो के आगे जगह खाली है तो यहाँ पर दो आ जाएगा, यानी कि आंसर कितना आएगा, दो दूनी चार और यहाँ तीन दूनी छः और तीन तिया नौ। तो यही इनका क्या हो जाएगा, अनुपात हो जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हमने स्टार्टिंग में किए हैं इस चैप्टर के, आपने कर लिया होगा, कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए और क्वेश्चंस देखते हैं ऐसे ही, एक दो। तो अगला question है हमारे पास कि ए अनुपात बी, तो ए अनुपात बी हमें दे रखा है दो अनुपात तीन। आगे हमें बोला हुआ है कि बी अनुपात सी दो अनुपात एक है, तो बी अनुपात सी जो है वो दो अनुपात एक है। आगे हमसे बोला हुआ है कि सी अनुपात डी, तो सी अनुपात डी जो दे रखा है वो हमें दिया हुआ है कि दो अनुपात तीन, हमें बोला हुआ है दो अनुपात तीन। तो हमसे क्या पूछा हुआ है इसमें कि ए अनुपात डी बताओ। तो देखो हमें ए अनुपात क्या बताना है, डी अगर बताना है तो देखो इसमें हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। पहले मैं आपको मेथड से बता दूँ कि हम इसे डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं और मेथड से कैसे कर सकते हैं। तो देखो ए बी सी और आपको किसका निकालना था, आपको कहा डी का निकालना था। तो आप जानते हैं कि मैं इसे दो और तीन लिखूंगा, फिर मैं इसे लिखूंगा देखो दो और एक लिख पाऊंगा, है ना, और उसके बाद दो और तीन इसको मैं लिख पाऊंगा। तो आप देख रहे हैं कि इसकी जगह पर ये खाली है, यहाँ पर ये जगह खाली है और एक यहाँ पर ये जगह खाली है। यहाँ पर देखो एक बार ये जगह खाली है, एक बार यहाँ पर ये जगह खाली है और यहाँ पर भी खाली है। तो हम इसको क्या कर लेते हैं, फिल कर लेते हैं। अगर मैं इसको फिल करूँ तो आप जानते हैं यहाँ पर भी तीन आएगा, यहाँ पर भी तीन आएगा, यहाँ पर एक है तो यहाँ पर एक आएगा, यहाँ पर दो है तो यहाँ पर दो आएगा, यहाँ दो है तो यहाँ भी दो आएगा और यहाँ पर भी दो आएगा। हमसे पूछा है ए अनुपात डी, तो ए का मान कितना आपने कहा आठ, और अगर सिर्फ हमें डी का मान निकालना है तो तीन तिया नौ आएगा। तो आप देख रहे हैं कि ए अनुपात जो डी आएगा वो कितना आएगा, नाइन। और यही बात हम ऐसे भी निकाल सकते हैं डायरेक्ट। देखो अगर आपको ए अनुपात डी निकालना है, मतलब पहला वाला और लास्ट वाला, तो बस कुछ नहीं करनी, इनकी आपस में मल्टीप्लाई कर लो। तो देख रहे हैं कि आप आठ आ जाएगा और यहाँ पर कितना आ जाएगा, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ। तो अगर आपको कभी भी पहला और लास्ट वाला निकालना हो तो आप डायरेक्ट भी गुणा कर पाएंगे। तो देखो मैंने यहाँ पर ऐसे इसलिए कराया ताकि आपको समझ में आए, ये वाला मेथड आपको बेस्ट है, क्योंकि हम हमेशा याद थोड़ी रखते हैं किसकी मल्टीप्लाई करनी है। तो बस आप मेथड पर फोकस करो, सारे सॉल्यूशन आपके आसानी से आ जाएंगे। अगर आपको मान लो याद रहा तो, तो आप डायरेक्ट ही कह देंगे कि पहले का और लास्ट वाले का अनुपात सीधे मल्टीप्लाई करके लिख लो। अगर नहीं आता है, मान लो भूल गए आप एग्जाम में, तो आपको याद तो रहेगा कि आठ और नौ हमने कैसे निकालना था। तो चलिए अगला question और लेते हैं और उनको भी करते हैं।
तो जो अगला question है हमारे पास वो ये है कि चार व छत्तीस का मध्य समानुपाती क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था कि चार और छत्तीस का आपको मध्य समानुपाती बताना है, तो मध्य का मतलब होता है एक्स में, इसका मैंने फॉर्मूला भी बताया था। तो आपको मैंने बताया था कि फोर अपॉन एक्स जो इसका अनुपात रहेगा वही अनुपात इसका भी रहेगा, तो बराबर हो जाएगा एक्स बटे छत्तीस। देखो इसके बटे में ये है तो इसके बटे में ये आएगा, ठीक है। तो आप जानते हैं कि चार की गुणा इससे हो जाएगी और इसकी इससे हो जाएगी, तो एक्स स्क्वायर का मान जो आएगा वो आएगा चार गुणा छत्तीस। और आप जानते हैं कि हमें तो एक्स का मान निकालना है, तो अंडर रूट चार गुणा छत्तीस, जो कि आप जानते हैं कि चार का दो बाहर आ जाएगा और छत्तीस का छः बाहर आ जाएगा, तो वो कितना आ जाएगा बारह। अब देखो आप इसे डायरेक्ट भी कर सकते थे मध्य समानुपाती के लिए कि इसका वर्गमूल कितना होगा, आपने कहा इसका वर्गमूल दो होगा, इसका वर्गमूल कितना होगा छः, और इन दोनों की मल्टीप्लाई ही तो आपका मध्य समानुपाती होता है बारह। तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कुछ लोग इसका अंडर रूट ऐसे करके फॉर्मूला बता देते हैं, तो वही फॉर्मूले हैं सारे, सब इसी से बने हैं कि चार इंटू छत्तीस निकाल लो, तब भी आपका पता है कितना आएगा, बारह ही आएगा, क्योंकि छत्तीस की मल्टीप्लाई आप चार से करेंगे तो आपका कितना आएगा एक सौ चौवालीस आएगा, जिसका वर्गमूल बारह होता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हमने किए हुए हैं। अगला question और लेते हैं। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि आठ, बारह और छत्तीस का चतुर्थ समानुपाती बताना है आपको। तो आठ, बारह और छत्तीस का, आठ, बारह और छत्तीस का चतुर्थ समानुपाती का मतलब यहाँ पर आप मान लो एक्स होगा चतुर्थ समानुपाती, हमने ये मान लिया। तो आपको पता है इसका और इसका अनुपात और इसका और इसका अनुपात क्या होगा, बराबर होगा। तो आठ बटे बारह बराबर होना चाहिए था छत्तीस बटे एक्स के। तो आठ से ये चार से कट जाएगा, आप काट सकते हैं चार दूनी आठ और चार तिया बारह, ये कितनी बार में कट जाएगा, आपने कहा ये कट जाएगा अट्ठारह बार में, और अट्ठारह तिया चौवन, तो आपका कितना आ जाएगा चौवन, आपका ये वाला आंसर आ जाएगा। कितना सिंपल है, कुछ नहीं है, बस आपको क्या करना है इसके बटे में ये, इसके बटे में ये लिखना है। तो आठ बटे बारह और छत्तीस बटे एक्स आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका आंसर आएगा चौवन। तो देखो सिंपल है, आपको ये सारे क्वेश्चंस मैंने तृतीय, द्वितीय, चतुर्थ सारे समानुपाती भी मैंने आपको बताए हुए हैं कि इनको कैसे किया जाता है। अगला question है कि एक व्यक्ति कुछ पेन को चार दोस्तों ए बी सी डी में बांटता है। देखो ए बी सी और डी में बांट रहा है चार दोस्तों को, तो बोल रहा है बांटता है एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार, एक बटे पाँच और एक बटे छः। तो एक बटे तीन अनुपात में बांट रहा है, एक बटे चार, एक बटे पाँच और एक बटे छः अनुपात में बांट रहा है। हमसे पूछा है, ठीक है, question में हमसे पूछा हुआ है बांटता है तो उसके पास कम से कम कितने है ना पेन होंगे। तो कम से कम पूछता है तो हमें पता है कि एलसीएम लेते हैं, यानी कि हम सबको जोड़ लेते हैं। तो देखो सबसे पहले मैं इसका अनुपात निकाल लूँ। तो अनुपात कैसे निकालते हैं भाई, देखो तीन, चार, पाँच और छः का जो एलसीएम आएगा वो कितना आएगा, आपने कहा साठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, साठ आएगा। अगर इसका एलसीएम साठ आएगा तो आपको क्या करनी है, इस पूरे में साठ की मल्टीप्लाई कर दो। अगर इस पूरे में मैं साठ की मल्टीप्लाई करूंगा तो आप जानते हैं तीन से कितने बार कटेगा, बीस, यानी कि एक को कितने पेन दिए गए होंगे, बीस। और इससे इसको मैं काटूंगा तो कितने पेन मिलेंगे, पंद्रह। और अगर मैं इससे इसको काटूंगा तो बारह पेन, और इससे काटूंगा तो ये दस पेन। तो बस इतने ही पेन होंगे उसके पास जिसमें वो कम से कम बांट सकता था। तो देखो बीस, तीस, चालीस, पचास और ये सत्तावन, यानी कि उसके पास टोटल कितने पेन रहे होंगे, सत्तावन पेन रहे होंगे, जिसने, जिससे कि उसने दोस्तों को किस किसमें अनुपात में बांट दिया, एक अनुपात तीन, एक बटे चार, एक बटे पाँच और एक बटे छः अनुपात में बांटे होंगे। तो आई होप आपको ये क्लियर रहा होगा और इस question में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगला question और देखते हैं। अगला question है हमारे पास, एक बैग में तीन सौ छियानवे रुपये हैं। भाई एक बैग है, इसमें तीन सौ छियानवे रुपये हैं, मूल्य है कहने का मतलब है रुपये है, एक बैग है इसमें थ्री नाइन्टी सिक्स रुपये हैं, हमें नहीं पता कितने कितने रुपए हैं, मतलब कौन से कौन से इसमें रुपए हुए हैं। तो बोला है एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं इसमें। तो देखो एक रुपये के हैं, ठीक है, पचास पैसे के हैं और पच्चीस पैसे के इसमें सिक्के हैं, जो कि निम्न अनुपात में है, ठीक है, सिक्के हैं निम्न अनुपात में। तो कॉइन्स हमें दे रखी है पाँच, आठ और बारह के अनुपात में। तो जो कॉइन्स हैं वो किस अनुपात में है, पाँच, आठ और बारह के अनुपात में। अगर ये इस अनुपात में है पाँच, आठ, बारह के अनुपात में, तो हमसे पूछा क्या है इस question में कि भाई पचास पैसे के सिक्कों की संख्या बताओ। अब देखो ये तो कॉइन्स हो गया पाँच, आठ, बारह। अगर हम इसमें बात कर लें कि इनका रुपए यानी कि मूल्य कितना बनेगा, तो मैं बात करूं कि रुपए कितने बनेंगे, यहाँ पर टोटल मूल्य कितना बनेगा, आप रुपए भी कह सकते हो मूल्य भी कह सकते हो, क्योंकि यहाँ पर कितना मूल्य है तीन सौ छियानवे रुपये बन रहे हैं। तो मैंने कहा मैं यहाँ पर रुपए चेक करता हूँ। एक बात बताओ, अगर एक रुपए के पाँच कॉइन्स हैं तो कितने रुपए बनेंगे, आपने कहा पाँच रुपए। अगर यहाँ पर पचास पैसे के आठ कॉइन्स है तो चार रुपये बनेंगे। क्यों बनेंगे, क्योंकि अगर दो पचास पैसे मिलते हैं तब एक रुपये बनता है, तो जब आठ मिलेंगे तो चार। और पच्चीस पैसे के अगर कितने हैं, तो आप जानते हैं कि अगर चार पच्चीस पैसे मिलते हैं ना, चार पच्चीस पैसे, तो एक रुपया बनता है। तो आपको कितने हैं, आपने कहा बारह यानी कि तीन बनेंगे। तो आपका कितना हो जाएगा, आपने कहा चार पाँच नौ और तीन बारह हो गया। ये कितना हो गया आपका बारह। बारह की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, थ्री नाइन सिक्स। तो मैंने कहा मेरे हिसाब से बारह रुपये हो रहे हैं, question के हिसाब से थ्री नाइन सिक्स हो रहे हैं। तो हम इसे डिवाइड कर लेंगे, बारह तिया छत्तीस, फिर बारह तिया छत्तीस, एक Ratio का मान कितना आ गया तैंतीस। हमसे क्या पूछा हुआ इसमें, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या जो कि आठ थी। तो अगर एक Ratio का मान तैंतीस है तो आठ Ratio का मान कितना हो जाएगा, आठ तिया चौबीस का चार हासिल लगा दो, आठ तिया चौबीस पच्चीस छब्बीस, आठ तिया चौबीस का चार हासिल लगा दो, आठ तिया चौबीस पच्चीस छब्बीस, तो दो सौ चौंसठ सिक्के रहे होंगे आपके किसके, पाँच रुपए के। तो देखो कितना सिंपल है, कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आएगी। सॉरी क्या कर दिया मैंने, हाँ आठ तिया चौबीस का चार सही तो है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस को मैंने आपको बहुत सारे कराए हैं, आपने किया होगा तो बहुत आसान रहा होगा आपके लिए। अगर आपने मेरी पहली वीडियोस देखी हुई है, देखो कुछ नहीं था, एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के थे हमारे पास एक इस बॉक्स में। हमसे बोला कि तीन सौ छियानवे रुपये टोटल ओवरऑल बन रहे हैं, तो उसने पूछा कि हमसे पचास पैसे के कितने सिक्के रहे होंगे। तो देखो कितना सिंपल था, ये पाँच रुपये बन रहे हैं, आपने कहा यहाँ पर कितने रुपये बन रहे हैं चार, यहाँ पर कितने बन रहे हैं आपने कहा तीन, यानी कि बारह रुपये मेरे हिसाब से हो रहे हैं। तो इस बॉक्स में मैं ये कह सकता था कि पाँच कॉइन्स इसकी रही होंगी, आठ इसकी और बारह कॉइन्स इसकी रही होंगी, लेकिन बारह ना होकर ये कितने हैं थ्री नाइन्टी सिक्स, यानी कि तैंतीस गुना है। तो बस हमने इसका भी तैंतीस गुना कर लेना। तो देखो आठ तिया चौबीस का चार हासिल लगा आपका दो, आठ चौबीस, पच्चीस और छब्बीस, तो दो सौ चौंसठ सिक्के आपके ओवरऑल यहाँ पर किसके होंगे, आपके सिर्फ और सिर्फ किसके होंगे भाई, पचास पैसे के। अगर वो हमसे पूछ लेता कि पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं तो हम बारह में तैंतीस की मल्टीप्लाई कर लेते, और अगर वो हमसे पूछ लेता यहाँ पर एक रुपये के कितने सिक्के हैं तो आप जानते हैं कि पाँच सिक्के हैं एक रुपये के, तो आप तैंतीस से मल्टीप्लाई कर लेते। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हमने इस पूरे चैप्टर में किए हैं, हर टाइप के क्वेश्चंस किए हैं, तो आई होप आपको ये क्लियर रहा होगा और इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी। तो अगला जो question है आपके पास वो ये है कि एक बैग में दो सौ दस रुपये मूल्य वर्ग के दस रुपये, पाँच रुपये और दो रुपये और एक रुपये के सिक्के हैं भाई, बहुत सारे रुपए हैं। एक है दस रुपये का, पाँच रुपये और दो रुपये और एक रुपये के, ठीक है, एक रुपये के कुछ सिक्के हैं। एक बॉक्स है ये, ऐसे मान लो यहाँ पर एक बॉक्स रहा होगा, इसमें है ये सारे सिक्के, है ना, एक रुपये के हैं, पाँच रुपये के, मान लो गुल्लक मान लो आप, आपने ना उसमें डाला मिनी गुल्लक मान लो, उसमें आपने ये सारे पैसे डाले हुए हैं। तो हमसे क्या बोला हुआ है इसमें, रुपए के सिक्के पाँच छः सात और आठ अनुपात में है, ये पाँच छः सात और आठ अनुपात में है, ठीक है, पाँच छः सात और आठ अनुपात में है। तो हमसे क्या बोला हुआ है, हमसे बोला हुआ है अनुपात में है, तो बोला है सिक्कों की संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो भाई कुल सिक्कों की आपको संख्या ज्ञात करनी है कि कुल सिक्के कितने हैं। तो मैंने कहा देखता हूँ मैं कितने सिक्के कुल हो रहे हैं यहाँ पर। तो आपने कहा देखो छः पाँच आपका ग्यारह, ग्यारह और सात अट्ठारह, अट्ठारह और आठ आपका कितना हो गया, आपने कहा छब्बीस। यानी कि मेरे हिसाब से इसमें भी छब्बीस सिक्के हैं, जबकि मैंने अनुपात में लिया हुआ है। तो मैंने कहा चलो मैं रुपए बना लेता हूँ, इसमें कितने रुपए दिए हुए हैं, इन्होंने दिया है पाँच सौ दस रुपये। तो इन्होंने कहा भाई इसमें पाँच सौ दस रुपये हैं। तो मैंने कहा चलो पहले अपने हिसाब से देख लेते हैं। आप बताओ दस रुपये के अगर पाँच कॉइन्स हैं, ये कॉइन्स की बात चल रही है, ये यहाँ पर क्या है, आपने कहा कॉइन्स और हम यहाँ बना रहे हैं रुपए। तो आपने कहा अगर दस रुपये के पाँच कॉइन्स हैं तो पचास रुपये यहाँ पर होंगे इनके पास, और पाँच रुपये के अगर छः कॉइन्स हैं तो पाँच छः तीस रुपये आपके पास यहाँ बन गए। आपने कहा यहाँ कितने बने, आपने कहा सात दूनी चौदह, क्योंकि दो रुपये की कितनी कॉइन्स है आपके पास, आपने कहा दो रुपये की हमारे पास पूरी पूरी सात कॉइन्स हैं। अगर एक रुपये की आठ कॉइन्स है तो आपके पास आठ रुपये बने। टोटल जोड़कर पचास और अस्सी, नब्बे और आपका एक सौ दो, तो आपका आ गया एक सौ दो रुपये बन रहे हैं भाई देखो हमारे हिसाब से। यानी कि अगर इस थैले में पाँच छः और सात और आठ के अनुपात में पाँच रुपये, दस रुपये और एक रुपये और दो रुपये के सिक्के रहते तो एक सौ दो बनते, लेकिन question तो उल्टा ही बोल रहा है, question बोल रहा है पाँच सौ दस रुपये बन रहे हैं। तो मैंने कहा कितना गुना है, आप जानते हैं इक्यावन दूनी एक सौ दो होता है, तो ये पाँच गुना आएगा, क्योंकि आप इसे काट लेंगे देखो दस बार में और ये दो बार में कट जाएगा, तो दो से इसको काटेंगे तो पाँच बार में। एक Ratio का मान कितना आ गया, आपने कहा पाँच आ गया। हमें कितने Ratio का मान निकालना है, आपने कहा हमें छब्बीस Ratio का मान निकालना है, क्योंकि ओवरऑल इसमें छब्बीस सिक्के हैं। तो अगर एक Ratio का मान पाँच है तो आपने कहा छब्बीस Ratio का मान कितना होगा, तो आपने कहा छब्बीस गुणा पाँच, तो आपने कहा छब्बीस गुणा पाँच करेंगे तो पाँच छः तीस का जीरो हासिल लगा आपका एक तीन और पाँच दूनी दस और तीन तेरह, यानी कि एक सौ तीस आपके क्या होंगे ओवरऑल इसमें सिक्के होंगे। तो देखो कितना सिंपल है, इन सारे क्वेश्चंस को हमने बहुत आसानी से किया हुआ है। I hope आपने कर लिया होगा और इस question में आपको कोई दिक्कत नहीं रही होगी। और अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है इन क्वेश्चंस में तो अनुपात और समानुपात पहले जरूर देखें ताकि आपको सारा समझ में आए। अगला बोला है ए और बी की आय का अनुपात तीन अनुपात दो है। देखो यहाँ पर ए है और यहाँ पर बी है, इनकी जो आय है उसका अनुपात हमें दे रखा है तीन अनुपात दो। तो आय का अनुपात है तीन अनुपात दो। मुझे ये पता चल गया कि ए तीन रुपये कमाता है तो बी दो रुपये कमाता होगा। मुझे ये फर्क नहीं पड़ता ये दो सौ कमाता है, दो लाख कमाता है, दो करोड़ कमाता है, हमें तो बस इतना पता है कि इनका Ratio जो है वो ये है, यानी कि वो एक रुपये ज़्यादा कमाता है, चाहे वो एक लाख में ज़्यादा कमा रहा हो। आगे हमसे बोला हुआ है इस question में तथा उनके खर्च का जो अनुपात है वो चार अनुपात तीन है। अब देखो खर्च भी तो कर रहे हैं भाई, तो ये खर्च कर रहे हैं चार अनुपात तीन के हिसाब से। किससे कर रहे हैं? चार अनुपात तीन के हिसाब से ये खर्च कर रहे हैं। और बोला है यदि वे क्रमशः बीस हजार और दस हजार रुपये बचाते हैं तो ए और बी की आय का अनुपात, मतलब आय बतानी है आपको। अब देखो इसे एक्स मान के करना ना मेरे लिए सही नहीं है, करने को हम कर सकते हैं। मैं इसे कहूँ कि भाई वो थ्री एक्स रुपये कमाता है और ये कितने कमाता है, टू एक्स रुपये कमाता है और ये फोर एक्स, फोर वाई खर्च करता है और थ्री वाई खर्च करता है। फिर मैं इन दोनों का अंतर करूंगा और फिर एक question के आसपास रखूंगा, क्योंकि जो बचत होगी वो इसमें से इसको घटाकर ही होती है। और ये question हुआ उसी से है, बस इसी का शॉर्ट मेथड कह दिया लड़ाई Concept। ये कितने रुपए बचा रहा है, आपने कहा ये बीस हज़ार रुपये बचा रहा है तो हमने यहाँ लिख लिया। और ये कितने रुपए बचा रहा है, आपने कहा ये दस हज़ार रुपये बचा रहा है तो हमने यहाँ लिख लिया। यही बोला है ना question में कि ए कितने हज़ार रुपये बचाता है, आपने कहा बीस हज़ार, और जो बी है वो दस हज़ार रुपये की बचत करता है। तो ए और बी की आय बतानी है। तो मैंने आपको बताया कि आपको इसकी मल्टीप्लाई से करनी है, तीन तिया नौ, चार दूनी आठ, और दोनों का अंतर कर देना यानी कि एक। आप जानते हैं तीन दूनी छः यानी कि ये साठ हज़ार हो जाएगा और ये चालीस हज़ार हो जाएगा। तो एक Ratio का मान कितना आएगा, बीस हज़ार। अगर मैं इसको घटा दूं तो एक Ratio का मान अगर बीस हज़ार है तो तीन का मान कितना होगा, आपने कहा बीस की मल्टीप्लाई अगर मैं तीन से करूंगा तो साठ हज़ार, यानी कि जो ए होगा वो कितने रुपए कमा रहा होगा, साठ हज़ार, और ये कितने रुपए कमा रहा होगा, आपने कहा ये कमा रहा होगा चालीस हज़ार। कितने कमा रहा होगा, चालीस हज़ार। तो देखो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से कि वो कितने रुपए कमा रहे हैं, बस ये वाला मेथड को आप समझने की कोशिश करो। अगर आप इसे एक्स से करते तो ये आपके लिए ज़्यादा लंबा हो जाता है ना, वहाँ दो ही क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो हम डायरेक्ट इस question को कर पाते हैं लड़ाई Concept से। आपको मैंने ये सारी वीडियोस प्रोवाइड कर रखी हैं, आप जाके उसे देखें और आप सारे आसानी से इन सारे क्वेश्चंस को कर पाएंगे। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि ए व बी के आय का अनुपात पाँच और तीन है। तो ए और बी है भाई, ए और बी की जो आय का अनुपात है वो पाँच अनुपात तीन दिया है हमें, ये पाँच है और ये तीन है। ये ए और बी की आय का अनुपात बोला हुआ है, इनकम का अनुपात है ये, तो ये आय दे रखी है हमें। आगे हमसे बोला हुआ है और उनके खर्च का जो अनुपात है वो नौ और पाँच है, तो नौ और पाँच उनके खर्च का अनुपात है। अब देखो कुछ लोग कह रहे होंगे कि कमा कम रहे खर्च ज़्यादा कर रहे हैं, तो भाई ये अनुपात है, यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये पाँच रुपये कमाता है और नौ रुपये खर्च करता है, उन्होंने एक्चुअल में थोड़ी बोला हुआ है, ये तो Ratio है। Ratio जब हम कमा रहे, खर्च कर रहे हैं तो इतना कर रहे हैं, है ना। अब ये भी तो हो सकता है उसकी इनकम तीन हज़ार हो और वो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च कर रहा हो कुल, तो वो अनुपात उस पर कंफ्यूज ना होना कभी कि ये पाँच है नौ है तीन और पाँच कैसे ज़्यादा खर्च कर रहे हैं। तो आगे हमसे बोला है यदि वे क्रमशः छब्बीस हज़ार और अट्ठारह हज़ार रुपये बचाते हैं, तो देखो ये छब्बीस हज़ार और ये अट्ठारह हज़ार रुपये क्या करते हैं, बचाते हैं। ठीक है, तो छब्बीस और अट्ठारह हज़ार रुपये की बचत करते हैं। तो हमसे पूछा ए की इनकम, तो देखो मैं वही कहूँगा पाँच पंजे पच्चीस और नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस में से अगर मैं पच्चीस घटा दूंगा तो यहाँ दो बचेगा, अट्ठारह निम्मा एक सौ बासठ है ना, ये दो जीरो तीन जीरो आ जाएंगे इतना आगे इसकी मल्टीप्लाई करके, और छब्बीस की अगर मल्टीप्लाई करूँगा तो पाँच छः तीस और पाँच तीन पंद्रह, एक सौ तीस आ जाएगा, ये इतना आ जाएगा। तो हम घटाएंगे तो टोटल कितना आएगा, आप देख रहे हैं कि बत्तीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा आपका बत्तीस। तो आपने देखा कि दो Ratio की वैल्यू बत्तीस हज़ार आ रही है अगर, तो दो Ratio की वैल्यू अगर यहाँ पर बत्तीस हज़ार है तो आपने कहा एक Ratio की वैल्यू निकालूंगा तो सोलह हज़ार, अगर एक Ratio की वैल्यू सोलह हज़ार आ रही है तो हमसे क्या पूछा हुआ है, एक ही इनकम, एक ही आपको इनकम पता है कितनी है, आपने कहा पाँच Ratio, अगर मैं इसमें पाँच की मल्टीप्लाई करूंगा तो सोलह पंजे अस्सी हज़ार रुपये वो क्या कर रहा होगा, मंथली इनकम कर रहा होगा। तो आपका यही आंसर हो जाएगा। अगर यही हमसे पूछ लिया होता कि बी कितनी इनकम कर रहा है तो सोलह दूनी सोलह तीन अड़तालीस हजार वो बी इनकम कर रहा है। तो अगर हमसे वो इनकी आय का अंतर भी पूछ ले तब भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, कितना अंतर आ रहा है, पाँच और तीन दो का। ठीक है, दो Ratio की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है बत्तीस हजार इनकी आय का इनकम का जो है अंतर है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा और इस question में आपको अब तक कोई दिक्कत नहीं रही होगी। तो हमने सारे टाइप रखे हुए हैं, आप आसानी से इनको करके Ratio and Proportion को पूरा कर सकते हैं। तो अगला जो question है वो हमारे पास ये है कि चार साल पहले ए व बी की आयु का अनुपात दो अनुपात तीन था। भाई ये चार साल पहले की बात है, चार साल पहले जब दो मित्र थे ए और बी, इनकी आयु का अनुपात कितना था, चार साल पहले ए व बी की आयु का अनुपात दो अनुपात तीन था। तो भाई ये दो अनुपात तीन है, चार साल पहले की आयु है इनकी आयु है सॉरी, और इनका अनुपात ये था, यानी कि अगर ये दो साल का था तो वो तीन साल का था चार साल पहले, या फिर ये बीस का था तो वो तीस का रहा होगा, कोई फर्क इस बात से नहीं पड़ता है। और चार साल बाद यह अनुपात कितना हो जाता है, हमें बोला है पाँच और सात हो जाता है। देखो चार साल बाद पाँच और सात हो जाता है, तो ये चार साल बाद की बात चल रही है, चार साल यहाँ पर बाद हो गया, वहां पर पहले था। तो आपको बताया कि देखो यहाँ वर्तमान से ना, अगर हम वर्तमान की बात करें तो वर्तमान से बहुत दूर है। देखो अगर यहाँ प्रेजेंट यहाँ पर था तो ये चार साल पहले की बात चल रही है और अभी ये चार साल बाद की बात चल रही है, यानी कि ये वाला अनुपात जो है वो पाँच अनुपात सात यहाँ पर है और ये वाला कितना है दो अनुपात तीन वहां पर है। तो आप देख रहे हैं कि इस अनुपात में और इस अनुपात में ना टोटल चार नहीं आठ साल का अंतर है, क्योंकि प्रेजेंट से चार साल पहले और प्रेजेंट के चार साल बाद की इसमें बात चल रही है, तो उनकी वर्तमान आयु हमसे पूछी हुई है। अगर हमसे वर्तमान पूछी हुई है तो मैं आपको यहाँ फिर लड़ाई Concept लगाने की सलाह दूंगा। तो आपने कहा दोनों में आठ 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 का अंतर है भाई, है ना, इसमें और इसमें कितने का अंतर है, आठ का और आठ का, तो हमने आठ का और आठ का अंतर कर लिया, तो सात दूनी चौदह और पाँच तिया पंद्रह, एक का अंतर आया। आपने कहा आठ पंजे चालीस और आठ सत्ते छप्पन, कितना आ गया आपका सोलह का अंतर। अगर एक Ratio की वैल्यू सोलह है, एक Ratio की वैल्यू सोलह है तो देखो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस साल का ये रहा होगा और सोलह दूनी बत्तीस साल का ये रहा होगा चार साल पहले। इस समय की बात कर ली मैंने, इस समय। अभी मुझे प्रेजेंट में अगर आना है तो चार साल मुझे दोनों में क्या करना पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा तो चार मैं इसमें ऐड करूँगा और चार ही मैं इसमें ऐड करूँगा। तो ये कितने का हो जाएगा? आपने कहा ये छत्तीस का हो जाएगा और ये कितने का हो जाएगा? ये बावन का हो जाएगा। तो आराम से आप क्या कर सकते हैं? आंसर निकाल पाएँगे। कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आ रही होगी। सारे हमने ऐसे क्वेश्चंस किए हुए हैं तो आपने फिर से कर लिया होगा। यहाँ पर इतना एक्सप्लेन करने की भी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि मैंने आपको ये बहुत ही अच्छा करके एक एक question आपको कराया है। पूरे चैप्टर को कम से कम नौ दस वीडियो में हमने डिवाइड किया हुआ है, तो आप उन्हें जाके जरूर देख लें। बहुत सारे हो गए हैं। अगर आपका कोई आने वाला एग्जाम है तो सबको देखकर आप सारे चैप्टर मैंने करा दिए हैं लगभग लगभग, तो आप उनसे क्या कर सकते हैं, अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हैं। अगला हमें बोला हुआ है question की दो संख्याओं का अनुपात दस और सात है। भाई दो संख्याएँ हैं, दोनों का अनुपात है दस है सात। मान लो ए और बी दो संख्याएँ रही होंगी, उनका अनुपात है दस अनुपात सात। तो हमसे question में बोला हुआ है यदि उनका अंतर 105 है तो संख्याओं का योग कितना होगा। तो देखो इनका अंतर 105 है, मैंने कहा मेरे हिसाब से अंतर तो तीन आ रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा है? अगर मेरे हिसाब से अंतर तीन आ रहा है और question के हिसाब से अंतर 105 है, तो हमने कहा हम एक Ratio की वैल्यू निकालेंगे। हमने कहा तीन तिया नौ और तीन पंजे पंद्रह, एक Ratio का मान कितना आ गया? आपने कहा पैंतीस। हमसे पूछा है योग, योग कितने का निकालना, आप जानते हैं कि सत्रह Ratio इनका योग, तो बस हमें इसमें कितने की मल्टीप्लाई करनी है, हमें इसमें मल्टीप्लाई करनी है सत्रह की। कितने की करनी है? सत्रह की। तो अगर मैं यहाँ से सत्रह Ratio की वैल्यू निकालना चाहता हूँ तो पैंतीस गुणा सत्रह, तो सत्रह पंजे पिचासी का पाँच हासिल लगा आपका आठ, सत्रह तिया इक्यावन और आठ फिफ्टी नाइन, तो नौ सौ पचानवे आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो इनका योग कितना होगा, नौ सौ पचानवे। कितना सिंपल है, देखो आपको थोड़ा सा क्या करना है, लॉजिकल चलना है हर चीज को लेकर, बस आपको करना है ये, है ना, अपना दिमाग इस्तेमाल करना है, एक्स एक्स का ना करें यूज, वरना दस एक्स और तीन एक्स मानकर भी आप कर सकते हैं, करने की जरूरत नहीं है। एक्स से जितना हो ज़्यादा बचें तभी आप क्या कर पाएंगे, question को हल कर पाएंगे। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि एक मिश्र धातु में जिंक और कॉपर का अनुपात दे रखा है पाँच, तो जिंक है और कॉपर एक मिश्र धातु है, इसमें अनुपात हमें दे रखा है जिंक और कॉपर का भाई पाँच अनुपात तीन है, यानी कि पाँच अनुपात ही हमारे पास तीन है, ठीक है। तो कॉपर और जिंक का अनुपात है पाँच अनुपात तीन। हमसे बोला है और मिश्र धातु का वजन है 200 ग्राम। देखो मिश्र धातु यानी कि इन दोनों को जो मिलाकर धातु बनी हुई है वो 200 ग्राम की है। अगर 200 ग्राम की है तो हमसे इस question में पूछा यह है तो कितने ग्राम कॉपर और मिलाया जाए कि अनुपात तीन अनुपात पाँच हो जाए, ठीक है। हमें कितना करना है, तीन अनुपात पाँच करना है। तो देखो पहली बात तो हम ये कर लें कि भाई पाँच तीन आठ, या ऐसे चलो कर लेते हैं, बाद की बात करेंगे कि भाई इसमें अनुपात कितना बोल रहा है, वो कितना करवाने के लिए तीन अनुपात पाँच, तीन अनुपात पाँच अनुपात हो जाए इसका, ठीक है भाई। मिलवा क्या रहा है वो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कितने ग्राम कॉपर और मिलाया जाए। हम मिला रहे हैं कॉपर, जिंक को तो मैंने हाथ भी नहीं लगाया है 200 ग्राम में से। अगर मैंने जिंक को हाथ नहीं लगाया तो मैं ये कहूंगा ना भाई कि कॉपर को मैं बराबर क्यों नहीं कर सकता, है नहीं है, मैं कॉपर को क्या कर लूं, बराबर, सॉरी जिंक को बराबर कर लूं, क्योंकि जिंक तो देखो पहले पांच थी, अभी भी पांच होनी चाहिए थी। जिंक पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो हम क्या करेंगे इसे इक्वल करने के लिए इसमें तीन की और इसमें अगर मैं पांच की मल्टीप्लाई कर लूँ, देखो पाँच तीन पंद्रह वहाँ हो जाएगा, और तीन तिया आपका नौ ये हो जाएगा। आपने कहा पाँच तिया पंद्रह और पाँच पंजे पच्चीस। तो आप देख रहे हैं कि पंद्रह और नौ कितना होता है? आपने कहा पंद्रह और नौ आपका होता है चौबीस। कितना होता है? चौबीस। अब मैंने यहाँ पर कितना Ratio मिलाया? आपने कहा सोलह Ratio मैंने इसमें और ऐड कर दिया, क्योंकि देखो भाई कॉपर तो सेम रहा, हमने मिला, सॉरी जिंक तो सेम रहा, हमने मिलाया था कॉपर, कॉपर पहले नौ होना चाहिए था, अभी पच्चीस हो गया, यानी कि सोलह Ratio मैंने और मिला दिया। और आप जानते हैं कि चौबीस Ratio का जो मान है ना वो दो सौ ग्राम है। अगर चौबीस Ratio का मान दो सौ ग्राम है, मुझे सोलह का बनाना है तो मैं एक Ratio का मान निकाल लूँ यहाँ से। मैंने कहा दो सौ बटे चौबीस, और आप जानते हैं कि सोलह Ratio निकालना है तो बस सोलह की मल्टीप्लाई कर लो। तो आप काट सकते हैं आठ तिया, आठ दूनी सोलह और आठ तिया चौबीस। तो आप देख रहे हैं कि एक सोलह Ratio का जो मान आएगा यहाँ पर सोलह कर लो, वो कितना आएगा चार सौ बटे तीन ग्राम। हमने क्या कर दिया इसमें और कॉपर मिला दिया है। तो देखो कितना सिंपल है इन सारे क्वेश्चंस को करना, कुछ नहीं है, बस आपको समझना है हर चीज़ को। ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ हवा में आ जा रही है समझ में, जब तक आप अपनी मेहनत नहीं करेंगे तब तक मैथ्स आपको क्लियर नहीं होगी। देखो मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करता हूँ। 200 ग्राम हमारे पास क्या था, कॉपर और जिंक का कोई मिश्रण है, उसमें पाँच और तीन के Ratio में और तीन और पाँच के Ratio में हमारे पास क्या है, कॉपर और जिंक। इन्होंने बोला कि कितना कॉपर और मिलाया जाए। जब इसने इतना बोला है कि कितना कॉपर और मिलाया जाए तो आपके दिमाग में हिट होना चाहिए था कि जिंक नहीं मिलाया गया। अगर जिंक नहीं मिलाया गया तो जिंक तो इक्वल ही रहना चाहिए था, अगर पहले पाँच था तो अभी भी पाँच रहना चाहिए था, तो हमने इसको इक्वल कर लिया। देखो अभी जिंक इक्वल है। तो आप ये बताओ, पहले मिश्रण मेरे पास चौबीस था, अभी मिश्रण क्या हो गया, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे तो पहले वाले से ही करना भाई कि हमने मिलाया कितना है, सोलह Ratio मिलाया नहीं मिलाया सोलह Ratio. तो अगर चौबीस की वैल्यू दो सौ थी तो एक की वैल्यू कितनी आ जाती है आपके पास, दो सौ बटे चौबीस, और हमें सोलह की निकालनी थी, सोलह की क्या कर दी हमने इसमें मल्टीप्लाई कर ली और बाकी हमने सर इसको सॉल्व किया हुआ है। तो देखो सारे question सिंपल हैं, आप आसानी से कर पा रहे होंगे और इनमें कोई आपको दिक्कत नहीं आ रही होगी। अगला question हमें दिया हुआ है कि सौ ग्राम ब्रॉन्ज में कॉपर और जिंक का जो अनुपात है, तो भाई कॉपर और जिंक है हमारे पास, कॉपर और जिंक का जो अनुपात है वो तेरह और सात का हमें अनुपात दे रखा है, यानी कि सौ ग्राम ब्रॉन्ज में। तो सौ ग्राम का टोटल मिश्रण बन रहा है जिंक और कॉपर से, जिसमें से हमें क्या क्या दे रखा है, तेरह और सात का अनुपात है। तो जिंक की मात्रा हमसे पूछी हुई है, तो आप देख रहे हैं मेरे हिसाब से बीस हो रहा है और question के हिसाब से सौ दिया हुआ है, तो पांच गुना है, तो जिंक पूछा है तो पाँच सत्ते पैंतीस होगा, और अगर ये पूछ लेता तो तेरह पंजे पैंसठ हो जाता। तो आसानी से आप निकाल पा रहे होंगे, उन क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी, आसान है एकदम और इसमें कुछ भी हार्ड है नहीं। अगला question हमारे पास, इसे रफ कर लेते हैं, और अगला जो question है वो हमारे पास ये है कि सात सौ दस रुपये को एबीसी में बांटा गया है। भाई सात सौ दस रुपये है, ठीक है, एबीसी में बांटा गया है, ये ए है, ये बी है और यहाँ पर एक बंदा है सी। इन तीन लोगों को सात सौ दस रुपये बांटे गए हैं, जिसमें हमें बोला है ए को बी से चालीस रुपये ज़्यादा मिलते हैं। अगर ए है और उसे बी से ज़्यादा मिल रहा है तो इसे एक्स मानो, तो इसे एक्स प्लस चालीस मानना। आप अब ये मत कहना कि यहाँ पर एक्स क्यों मान रहे हो, अगर मैं यहाँ एक मानूंगा ना तो लोग यहाँ पर इकतालीस कर लेंगे। कंफ्यूजन होता है तो जब भी वो ज़्यादा में बोलता है कि इतने ज़्यादा, तो याद रखिएगा कि Ratio ले रहे हो आप, ऐसा नहीं कि एक्चुअल में मैंने मान लिया कि भाई पचास पैसे मिल रहे हैं, पचास रुपये मिल रहे हैं उसको, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट जोड़ के लिख लो। तभी हम इसको एक्स मानते हैं तो फिर इसको एक्स प्लस चालीस, अगर इसने गुना बोला होता तो मैं मान लेता ये एक है तो ये चालीस हो जाता, लेकिन जब भी अधिक या कम बोले तो एक्स मानने की कोशिश करें। तो हमसे बोला सात सौ दस रुपये को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया है कि ए को बी से चालीस रुपये ज़्यादा, सी को ए से तीस रुपये ज़्यादा। जो सी है उसको ए से तीस रुपये ज़्यादा मिल रहा है, तो इसको जब चालीस मिल रहा है तो इसको ज़्यादा मिल रहे होंगे तीस रुपये ए से भी। तो आपने कहा इसको इतने मिल रहे हैं भाई लो, क्योंकि ये देखो ये एक ही रुपये हैं और इसको ए से भी तीस रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं तो इसको इतने रुपये मिल रहे होंगे। तो हमसे पूछा ए का हिस्सा बताओ, तो देखो पहले मैं इन सबको जोड़ लूँ कि भाई इन तीनों के पास मिलाकर रुपए कितने हो रहे हैं, क्योंकि रुपए तो सिर्फ सात सौ दस है, इनको इतने इतने Ratio में बांटे गए हैं। तो मैंने कहा देखो एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स और सत्तर और चालीस और सत्तर और चालीस कितना हो गया आपका एक सौ दस। मेरे हिसाब से इतने रुपए मिल रहे थे, question के हिसाब से यही सात सौ दस है। आपने कहा अगर मैं उसको ले जाकर घटाऊंगा तो आपने कहा थ्री एक्स की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास छः सौ, एक्स का मान कितना आ गया आपका दो सौ। अगर एक्स दो सौ है तो हम सारे के सारे लोगों का बता सकते हैं, इसको दो सौ चालीस मिले होंगे, ठीक है। इसको तो मिल गया दो सौ, आपको पता है क्योंकि एक्स का मान दो सौ है, और इसको कितने मिले होंगे दो सौ सत्तर रुपये। तो देखो मैंने सबका बता दिया आपको, अब आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है question में, कैसे करना है। हो सकता है उसने ए का ना पूछ के बी का पूछा, हमसे तो सिर्फ यहाँ पर ए का पूछा था, तो हमारा आंसर हो जाएगा दो सौ चालीस। तो I hope आपको क्लियर रहा होगा question, और इन क्वेश्चंस में आपको कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। मैंने सारे टाइप आपके लिए रखे हुए हैं इसमें, और बाकी कुछ टाइप मैंने इसलिए नहीं लिए क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लास लेंथ ही हो जाती, तो मैंने सारे टाइप आपको रिकवर जरूर कराए हुए हैं। आप क्लास जाके देखना, सारे chapter की जो मैंने आठ नौ पार्ट बनाए हुए हैं अपने अनुपात समानुपात के, आप जाकर देखना, आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। तो अगला जो question है हमारे पास बोला है मीना और उसकी माँ की आयु का जो अनुपात है वो तीन और आठ है। तो यहाँ पर मीना है और उसकी जो माँ है, इधर मदर है उसकी, तो बोला है मीना और उसकी माता की आयु का अनुपात है तीन अनुपात आठ, यानी कि अगर मीना तीन वर्ष की है तो माता जी आठ वर्ष की होंगी। अब मान लो ये अस्सी वर्ष की हो तो वो कितने की होगी, तीस साल की होगी मीना। तो हमसे बोला है चार वर्ष बाद यह अनुपात क्या होगा अगर दस वर्ष बाद इनकी आयु का अंतर पैंतीस है। देखो चार साल बाद बोला है कि चार साल बाद अनुपात क्या होगा, ये प्रेजेंट एज है, हमसे पूछा है four year after four year, तो हमसे पूछा हुआ कि आफ्टर फोर ईयर अनुपात क्या होगा, लेकिन दस साल बाद है ना इनकी उम्र का जो अंतर है वो कितना आएगा, वो पैंतीस आएगा। तो देखो मैं आपको एक बात बता दूं कि इसकी माता का जो अभी अंतर है ना पाँच साल का, ठीक है, यही पैंतीस साल बाद भी, पचास साल बाद भी, सौ साल बाद भी पाँच साल का ही रहेगा, क्योंकि इसकी मदर आज जितनी इससे बड़ी हैं दस साल बाद भी उतनी ही बड़ी रहेंगी। तो आपको यहाँ पर इस question में यही बात पकड़नी थी कि मेरे हिसाब से पाँच है और दस बाद, दस साल बाद वो कितना बोल रहा है, पैंतीस का अंतर रहेगा। तो एक बार बताओ, अगर मेरे पिताजी हैं, जैसे मान लो कि मैं हूँ अभी बीस साल का या पचास साल का हूँ मैं, और मेरे पिताजी सत्तर के हैं, तो अब दस बीस साल बाद के बाद क्या वो मुझसे कम हो जाएंगे? एज तो हम दोनों की बराबर ही बढ़ेगी। तो उसकी माता की और उसकी उम्र का डिफरेंस हमेशा पैंतीस रहेगा, चाहे वो आज की बात कर लो चाहे वो दस साल बाद की कर लो। ये बात हमें क्लियर हो गई। तो आपने कहा पाँच सत्ते पैंतीस, एक Ratio का मान कितना आ गया, आपने कहा सात, अगर सात का आ गया तो इक्कीस की रही होगी, है ना, और ये सात अट्ठे छप्पन साल की रही होंगी। लेकिन हमसे कब पूछा है भाई? हमसे पूछा है आफ्टर फोर ईयर। तो अगर फोर ईयर आफ्टर जाना है तो चार इसमें ऐड कर लो और चार ही इसमें ऐड कर लो। तो अगर आपने इधर किया तो ये पच्चीस हो जाएगा और इधर किया तो आपका साठ हो जाएगा। तो हम इसे पाँच से काट सकते हैं, पाँच पंजे पच्चीस और बारह पंजे साठ। तो पाँच अनुपात बारह आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। देख रहे हो कि कितनी गर्मी में भी हम आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं और बहुत अच्छा कंटेंट मैं आपको दे रहा हूँ, हर जगह से मैं क्वेश्चन कवर करता हूँ आपके लिए। अगर आपका हाल ही में कोई एग्जाम है तो प्लीज़ इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।